हेलो दोस्तों, Online Study Point में आपका स्वागत है और हमारी जो Current Affairs की सीरीज़ है वीकली Current Affairs की, हम इसको कंटिन्यू करेंगे और फिफ्थ से लेकर इलेवेंथ October तक के सारे ही इंपॉर्टेंट Current Affairs के टॉप फिफ्टी क्वेश्चंस हम यहाँ डिस्कस करेंगे। सो, सबसे पहली बात मैं आपको स्टार्टिंग में ही बोलती हूँ, तो काफ़ी सारे कमेंट्स आते हैं, मैम डिटेल में बताइए, चारों ऑप्शन डिस्कस कीजिए। तो देखिए, ये जो है आपका एक वीकली टेस्ट होता है, आपके एक वीकली क्विक रिवीजन के लिए ये वीडियो होता है। बाकी आपको जो डेली Current Affairs हैं वो बहुत डिटेलिंग में करवाया जाता है, तो इस वीडियो को आप एक रिवीजन की तरह और टेस्ट की तरह लेंगे, ठीक है। सो, इसके अलावा वीडियो को पूरा देखिएगा, सारे ही क्वेश्चन इंपॉर्टेंट हैं आने वाले सभी एग्जाम्स के पॉइंट ऑफ व्यू से। इसके अलावा आ, हमारा जो एप्लीकेशन है वो भी लॉन्च हो गया, जहाँ पर आपको डेली के free PDFs, audios, OSP notes सब कुछ मिल जाएंगे। सो जाकर के आप उसको डाउनलोड कर सकते हैं। देख लेते हैं पहला क्वेश्चन, हाल ही में विश्व शिक्षक दिवस कब मनाया गया है? कब मनाया गया विश्व शिक्षक दिवस? आंसर इसका पाँच October को, ठीक है। और हम बात करें हमारा राष्ट्रीय शिक्षक दिवस कब मनाया जाता है, तो पाँच सितंबर को, ठीक है। हाल ही में बोंगो सागर नामक नौसेना अभ्यास भारत और किस देश के बीच आयोजित किया जाता है, ठीक है ना। तो किस किस के बीच हुआ है ये? तो ये हुआ है इंडिया एंड बांग्लादेश, ठीक है। एक और मैं आपको यहाँ से इंपॉर्टेंट पॉइंट बताती हूँ, बांग्लादेश ऐसी कंट्री है जिसके साथ हमारी सबसे लॉन्गेस्ट बाउंड्री जो है शेयर होती है। इंडिया की सेवन कंट्रीज़ के साथ बाउंड्री लगती है, कौन कौन सी? पाकिस्तान, अफगानिस्तान, चाइना, नेपाल, भूटान, म्यांमार और बांग्लादेश। तो सबसे लंबी बांग्लादेश के साथ है 5096 किलोमीटर और सबसे छोटी है अफगानिस्तान के साथ सिर्फ 106 किलोमीटर। तो ये क्वेश्चन भी पूछ लिया जाता है, आप ये भी याद रखेंगे। भारत और बांग्लादेश के नौ सैनिकों ने शनिवार को बंगाल की खाड़ी में युद्धाभ्यास युद्धाभ्यास किया और अधिकारियों ने कहा कि वार्षिक बोंगो सागर युद्धाभ्यास के तहत कई समुद्री अभ्यास और ऑपरेशन जो है किए गए। बांग्लादेश की कैपिटल है ढाका, करेंसी है बांग्लादेशी टका, प्रेसिडेंट है अब्दुल हामिद और प्राइम मिनिस्टर है शेख हसीना। ये देख सकते हैं आप इनको, प्रेसिडेंट एंड प्राइम मिनिस्टर। हाल में शौर्य मिसाइल का सफल परीक्षण कहाँ से किया गया है? तो इसका जो परीक्षण है, हम बात करें शौर्य मिसाइल का, ये हुआ है उड़ीसा में, ठीक है। भारत ने देश भारत ने देश में विकसित परमाणु हथियार ले जाने में सक्षम और आवाज़ की गति से भी तेज चलने वाली शौर्य मिसाइल का उड़ीसा के परीक्षण रेंज से शनिवार को सफल परीक्षण किया है। और रक्षा सूत्रों ने बताया कि इस मिसाइल की हम बात करें मारक क्षमता 700 किलोमीटर से 1000 किलोमीटर के बीच है और ये 200 किलोग्राम से 1000 किलोग्राम भार ले जाने में सक्षम है। और यह मिसाइल भारत की हम बात करें के फिफ्टीन जो मिसाइल है उसका भूमि संस्करण है, ठीक है।
उड़ीसा की हम बात कर लें, कैपिटल भुवनेश्वर है, गवर्नर गणेशी लाल है और सीएम नवीन पटनायक हैं। ओके, लोकेशन देख लेते हैं तो ये है मैप में उड़ीसा। हाल ही में डब्ल्यू एच ओ के द्वारा 2020-2030 के दशक को क्या नाम दिया गया है? मोस्ट इंपॉर्टेंट क्वेश्चन। तो आंसर दिया गया है इसका डिकेड ऑफ हेल्दी एजिंग। ठीक है, डब्ल्यू एच ओ को थोड़ा सा डिस्कस कर लें। हेडक्वार्टर है जेनेवा स्विट्जरलैंड में। फाउंड हुआ था सेवन्थ अप्रैल 1948 में। Parent organisation United Nations Economic and Social Council. और हेड हम बात कर लें तो टेड्रस एधनॉम, स्वाम और कौन, सौम्या स्वामीनाथन और जेन एलिसन, तीनों नाम आपको याद रखने हैं। ये लोगो देख सकते हैं आप। अगला क्वेश्चन देखते हैं, हाल ही में Indo American life time achievement award से किसे सम्मानित किया गया है? तो आंसर है इसका रतन टाटा को। ठीक है, so Indo American life time achievement award से सम्मानित किया गया है रतन टाटा को। और हम बात करें इनको Indo American chamber of commerce ने रतन टाटा को I A C C life time achievement and global excellence award जो है उससे सम्मानित किया है। ठीक है, ये देख सकते हैं आप इमेज। हाल ही में फूल बागान मेट्रो स्टेशन का उद्घाटन किसने किया है? तो आंसर है इसका पीयूष गोयल जी ने। सो पश्चिम बंगाल की राजधानी कोलकाता को कोरोना काल में रेल मंत्री पीयूष गोयल ने एक सौगात दी। उन्होंने रविवार शाम को ईस्ट वेस्ट मेट्रो कॉरिडोर के अंतर्गत फूल बागान मेट्रो स्टेशन का उद्घाटन किया है। ठीक है, और इसे राष्ट्र को समर्पित किया और सोमवार 5 अक्टूबर 2020 से इस स्टेशन को आम यात्रियों के लिए जो है खोल दिया गया है। हाल ही में फोर्ब्स के द्वारा जारी की गई आ, हम बात करें टॉप 50 प्रभावशाली सीएमओ की लिस्ट में किस भारतीय को शामिल किया गया है? सो, क्या है सही आंसर इसका? आंसर है इसका रवि संथानम। ठीक है, recently which Indian has been included in the list of top 50 influential CMOs released by Forbes? देख लेते हैं। Ravi Santhanam the chief marketing officer of HDFC bank. ठीक है ना, कहाँ के हैं ये? एचडीएफसी बैंक के सीएमओ हैं और इनको हम बात करें 50 सबसे प्रभावशाली सीएमओ की सूची में उनतालीसवें स्थान पर रखा गया है। ये देख सकते हैं इमेज इनकी। कौन सा देश अंतरिक्ष में दुनिया का पहला खनन रोबोट लॉन्च करेगा? तो करेक्ट आंसर है इसका इन दी चाइना। चीन यानी कि चाइना नवंबर 2020 में दुनिया का पहला एस्ट्रॉइड माइनिंग रोबोट, ठीक है, ये एस्ट्रॉइड पर लैंड करने और खनन करने के लिए ज़रूरी टेक्नोलॉजी का टेस्ट करेगा। चाइना की कैपिटल है बीजिंग, प्रेसिडेंट है शी जिनपिंग।
हाल ही में फॉर्ब्स के द्वारा जारी की गई विश्व में सबसे ज़्यादा भुगतान पाने वाली अभिनेत्री की लिस्ट में कौन टॉप पर रहा है? तो आंसर है इसका सोफिया वेरगेरा। किस एक्सप्रेसवे ने भारत के पहले पाँच पशु पुल का निर्माण किया है? तो आंसर है इसका दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे। इनमें से एक विशेषता में दिल्ली मुंबई एक्सप्रेसवे में भारत का पहला पाँच पशु ओवरपास या पशु पुल जो है होगा, जिसकी संयुक्त लंबाई वन्य जीवों के सुरक्षित मार्ग के लिए 2.5 किलोमीटर से अधिक होगी। नेक्स्ट देख लेते हैं, यूनिफिनिश्ड किताब किसके द्वारा लिखी गई है? तो यूनिफिनिश्ड जो बुक है, हम बात करें, ये किसके द्वारा लिखी गई है? ये लिखी गई है प्रियंका चोपड़ा के द्वारा, ठीक है। ये देख सकते हैं आप इमेज में प्रियंका चोपड़ा। हाल ही में एमएस कल्पना चावला कार्गो अंतरिक्ष यान किसने लॉन्च किया है? तो इसका जो सही आंसर है वो किया गया है by the NASA. National Aeronautics and Space Administration, ठीक है, हेडक्वार्टर कहाँ? अमेरिका में। तो हम हम बात करें, इन्होंने अपनी अंतरिक्ष यात्री कल्पना चावला के नाम पर रखे एस एस कल्पना चावला नामक नॉर्थरॉप ग्रुमैन रिसप्लाई साइग्रस अंतरिक्ष यान को लॉन्च किया है। हेडक्वार्टर इसका है वॉशिंगटन डीसी में और फाउंड हुआ था फ़र्स्ट अक्टूबर 1958 में। हाल ही में आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस पर वैश्विक शिखर सम्मेलन रेस 2020 का उद्घाटन किसने किया? तो सही आंसर है इसका हमारे प्राइम मिनिस्टर नरेंद्र मोदी जी ने। प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी ने 5 अक्टूबर को raise 2020 responsible AI for social empowerment 2020 नामक आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस एआई पर एक वैश्विक आभासी शिखर सम्मेलन का उद्घाटन किया है और यह शिखर सम्मेलन 5 से 9 अक्टूबर 2020 तक आयोजित किया जाएगा। ओके, नेक्स्ट क्वेश्चन देख लेते हैं। हाल ही में एसबीआई के नए चेयरमैन कौन बने हैं? तो सही आंसर है इसका दिनेश कुमार खारा। खारा वर्तमान में भारतीय स्टेट बैंक के सबसे वरिष्ठ प्रबंध निदेशक हैं। वह रजनीश कुमार का स्थान लेंगे, जिनका तीन साल का कार्यकाल मंगलवार को पूरा हो गया है। और वित्त मंत्रालय की ओर से जारी अधिसूचना में कहा गया कि केंद्र सरकार ने एसबीआई के चेयरमैन के रूप में दिनेश कुमार खारा को नियुक्त किया है। नेक्स्ट देखते हैं, लेमोआ भारत और किस देश का सशस्त्र बलों के बीच एक सैन्य अभ्यास समझौता है? ठीक है, सैन्य समझौता है, तो ये है between the India and USA.
यूएसए की कैपिटल वॉशिंगटन डीसी है, प्रेसिडेंट डोनाल्ड ट्रंप है, राजधानी देख ली है, ओके, ये है डोनाल्ड ट्रंप। हाल ही में एएआई का पहला 100% सोलर पावर्ड हवाई अड्डा कौन सा बना है? तो बहुत इंपॉर्टेंट क्वेश्चन है इसका, आंसर है इसका क्या? पुदुचेरी एयरपोर्ट जो है, आ, हम बात कर लेते हैं इसके बारे में। पुदुचेरी हवाई अड्डा बना एएआई का पहला 100% सौर ऊर्जा से चलने वाला हवाई अड्डा, ठीक है। पुदुचेरी हवाई अड्डा पूरी तरह से सौर ऊर्जा से संचालित भारतीय विमानपत्तन प्राधिकरण, ठीक है, एएआई का पहला हवाई अड्डा बन गया है। नेक्स्ट देखते हैं, कोविड क्रूसेडर अवार्ड 2020 से सम्मानित पहले हम बात करें भारतीय नौकरशाह कौन बने हैं? सो सही आंसर क्या है इसका? Iqbal Singh Chahal, first Indian bureaucrat to be awarded by the Covid Crusader award 2020। T twenty cricket में 9000 रन बनाने वाले पहले भारतीय खिलाड़ी कौन बन गए हैं? तो आंसर है इसका विराट कोहली। स्वच्छ भारत पुरस्कार 2020 में किस राज्य को पहला स्थान प्राप्त हुआ है? तो आंसर है इसका गुजरात। गुजरात की कैपिटल है गांधीनगर, गवर्नर है आचार्य देवव्रत, चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपाणी। देख लेते हैं लोकेशन, तो ये है इसकी लोकेशन, ठीक है। इनमें से कौन डेयरिंग सिटीज 2020 सम्मेलन में बोलने वाले दुनिया भर के पांच नेताओं में से एक होंगे? तो आंसर है अरविंद केजरीवाल, जो कि चीफ मिनिस्टर हैं दिल्ली के। मेडिसिन में नोबेल पुरस्कार 2020 से किसे सम्मानित किया गया है? तो तीनों को ही, Harvey J Alter, Charles M Rice, Michael Houghton. Nobel prize का वीडियो भी मैंने बना दिया है। हाल ही में किस रेलवे स्टेशन का नाम बदलकर सिद्धार्थनगर कर दिया गया है? सो सही आंसर है इसका नौगढ़ रेलवे स्टेशन। उत्तर प्रदेश के सिद्धार्थनगर जिले के लोगों की करीब तीन दशकों से रेलवे स्टेशन का नाम बदलने की मांग जो है सोमवार को पूरी हुई। हाल ही में भारतीय वायुसेना दिवस कब मनाया गया? Most important question, eighth of October को। इंडियन एयरफोर्स डे 2020 जो है मनाया गया 8 अक्टूबर को। और कौन सा था? तो ये एटी एट्थ था। भारत का सबसे बड़ा एयरपोर्ट कहाँ बनेगा? सही आंसर है इसका नोएडा में। हाल ही में किस राज्य सरकार ने ग्रामीण इलाकों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की शुरुआत की है? ये की गई है बाय दी गुजरात। गुजरात सरकार ने ग्रामीण इलाकों के लिए डिजिटल सेवा सेतु कार्यक्रम की घोषणा की और इस कार्यक्रम के अंतर्गत नागरिक पंचायत हम बात करें स्थल पर विभिन्न लोक कल्याण सेवाओं का लाभ उठा सकेंगे। कौन सा देश बारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता करेगा? तो आंसर है रूस, यानी कि रशिया। तो बारहवां ब्रिक्स शिखर सम्मेलन की अध्यक्षता जो है की जाएगी रशिया के द्वारा। और ब्रिक्स को पहले ब्रिक के नाम से जाना जाता था, अब तक साउथ अफ्रीका इसमें ऐड नहीं हुआ था। जैसे ये ऐड हुआ तो ये क्या हो गया, ब्रिक्स हो गया, ठीक है। और रशिया की हम बात कर लें, कैपिटल क्या है, मॉस्को। प्राइम मिनिस्टर है यहाँ के मिखाइल मिशुस्तिन।
ओके, और राष्ट्रपति यानी कि प्रेसिडेंट हैं यहाँ के व्लादिमीर पुतिन। हाल ही में किस राज्य सरकार ने प्रगतिशील किसान सम्मान योजना की शुरुआत की है? सही आंसर है इसका हरियाणा के द्वारा ये शुरुआत की गई है। हरियाणा राज्य सरकार ने प्रगतिशील किसान सम्मान योजना की शुरुआत की है और इस योजना का उद्देश्य नवीनतम कृषि पद्धतियों को तथा बेहतर वित्तीय प्रबंधन से कृषि उत्पादन बढ़ाने में जो है किसानों की मदद करेगा। हरियाणा की कैपिटल क्या है? चंडीगढ़। गवर्नर है सत्यदेव नारायण आर्य, चीफ मिनिस्टर है मनोहर लाल खट्टर। केमिस्ट्री में नोबेल पुरस्कार किसे दिया गया? तो दो लोगों को ये दिया गया है। मैंने बहुत अच्छे से नोबेल पुरस्कार जो है डिस्क्राइब किए हैं, इमैनुअल चारपियर और जेनिफर ए डोडना। इन्होंने जीनोम एडिटिंग की एक मेथड जो है फाउंड की है और उसके लिए उनको ये पुरस्कार दिया गया है। Discovering the heritage of Assam नामक पुस्तक जो है उसके लेखक कौन है? तो आंसर है इसका पद्मपाणि बोरा। केंद्रीय उत्तर पूर्वी क्षेत्र विकास राज्य मंत्री डॉक्टर जितेंद्र सिंह ने डिस्कवरिंग द क्या है discovering the heritage of Assam शीर्षक एक कॉफी टेबल बुक का विमोचन किया है, जिसे पद्मपाणि बोरा द्वारा लिखा और भूमिका अमिताभ बच्चन द्वारा लिखी गई है। हाल ही में देश की पहली ट्रांसजेंडर पीठासीन अधिकारी कौन बनी है? तो सही आंसर है इसका मोनिका दास। राजधानी पटना यानी कि बिहार की जो कैपिटल पटना, उसकी ट्रांसजेंडर मोनिका दास को बिहार विधानसभा चुनाव में पीठासीन पदाधिकारी बनाया जाएगा। धौला से जल विद्युत परियोजना का निर्माण किस राज्य में किया जाएगा? तो आंसर है इसका हिमाचल प्रदेश। हिमाचल प्रदेश की समर कैपिटल है शिमला, विंटर कैपिटल है धर्मशाला, चीफ मिनिस्टर है जयराम ठाकुर, गवर्नर है बंडारू दत्तात्रेय। ये है मैप में हिमाचल प्रदेश। हाल ही में भारत किस देश के साथ हिंद महासागर क्षेत्र के लिए समुद्री निगरानी उपग्रहों का एक समूह लॉन्च करेगा? तो आंसर है बिद्दी फ्रांस। फ्रांस की कैपिटल पेरिस, जहां पर यूनेस्को का हेडक्वार्टर सिचुएटेड है। प्रेसिडेंट है एमानुएल मैक्रोन। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय डाक दिवस कब मनाया गया? तो आंसर है नाइन्थ ऑफ October को, वर्ल्ड पोस्ट डे। और हम बात करें क्यों मनाया जाता है, तो इसी दिन स्विट्जरलैंड के बर्न में अठारह सौ चौहत्तर में यूनिवर्सल पोस्टल यूनियन की स्थापना हुई थी। हाल ही में युद्ध सेवा मेडल पाने वाली पहली महिला कौन बन गई हैं? तो आंसर है इसका मिंटी अग्रवाल। ठीक है, वायु सेवा दिवस के मौके पर अंबाला की मिंटी अग्रवाल ने युद्ध सेवा मेडल पाकर इतिहास रचा है। ओडिशा के किस प्रसिद्ध कवि को सरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है? तो सही आंसर है नित्यानंद नायक। प्रसिद्ध ओडिशा, हम बात करें ओडिया कवि नित्यानंद नायक को साल 2017 में प्रकाशित उनकी कविता कौन सी सेते बिलाकू नथिबा के लिए प्रतिष्ठित सरला पुरस्कार से सम्मानित किया गया है।
हाल ही में किस देश ने हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल जिरकॉन का सफल परीक्षण किया है? सो आंसर है इसका रूस यानी कि रशिया। रूस ने आर्कटिक में अपनी हम बात करें स्ट्रिस्कन हाइपरसोनिक क्रूज मिसाइल का सफल परीक्षण किया है और इस मिसाइल को व्हाइट आर्क रूसी आर्कटिक में एडमिरल गोर्शकोव फ्रिगेट ने लॉन्च किया था। हाल ही में अंतर्राष्ट्रीय बालिका दिवस कब मनाया गया है? तो सही आंसर है इसका on the eleventh of October. International day of girl child 2020 is very special और जो थीम थी वो क्या थी? My voice are equal future. ठीक है, child is my voice are equal future. हाल ही में केंद्र सरकार ने किसे भारतीय रिजर्व बैंक की मौद्रिक नीति समिति का नया जो है सदस्य नियुक्त किया है? मॉनेटरी पॉलिसी कमेटी की हम बात कर लें, सो आंसर है तीनों ही, शशांक भिड़े, जयंत आर वर्मा, आशिमा गोयल। डी जो है करेक्ट ऑप्शन होगा। हाल ही में यूजीसी ने देश के कितने विश्वविद्यालयों को फर्जी घोषित कर दिया है? तो आंसर है इसका 24। हाल में भारतीय कपास का पहला ब्रांड, हम बात करें ब्रांड एवं लोगो किसने लॉन्च किया है? तो आंसर है स्मृति ईरानी। केंद्रीय कपड़ा मंत्री और women's and child development department की ये मिनिस्टर हैं। हाल ही में साहित्य में नोबेल पुरस्कार किसने जीता है? तो लुइस ग्लूक। कहाँ की हैं ये? यूएसए की हैं। ये देख सकते हैं इनकी image. India post payments bank के नए एमडी और सीईओ कौन बने हैं? आंसर है इसका जे वेंकट रमू। जे वेंकट रमू को इंडिया पोस्ट पेमेंट्स बैंक का नया प्रबंध निदेशक और मुख्य कार्यकारी जो है अधिकारी नियुक्त किया गया है और वो किसका स्थान लेंगे? तो सुरेश सेठी का स्थान ये लेंगे। India post payments bank headquarter है इसका न्यू दिल्ली में, सितंबर 2018 में एस्टैब्लिश हुआ था। हाल ही में किस देश ने क्वाड देशों के विदेश मंत्रियों की बैठक की मेजबानी की है? तो क्या है इसका सही आंसर? आंसर है इसका जापान। ठीक है, जापान, हम बात, पहले हम बात करें क्वाड देशों भारत, जापान, ऑस्ट्रेलिया और अमेरिका के विदेश मंत्रियों की बैठक मंगलवार को जापान की राजधानी टोक्यो में हुई और इस बैठक में शामिल चारों देशों ने एक साथ मिलकर इंडो पैसिफिक क्षेत्र में चीन के बढ़ते दबदबे को कम करने की चर्चा की। जापान की कैपिटल टोक्यो है। प्राइम मिनिस्टर कौन है यहाँ के? योशिहिदे सुगा। हाल ही में किस देश की महिला क्रिकेट टीम ने वनडे क्रिकेट में लगातार बीसवीं जीत दर्ज की है? आंसर है ऑस्ट्रेलिया। ऑस्ट्रेलिया की कैपिटल है कैनबेरा और स्कॉट मॉरिसन यहाँ के प्राइम मिनिस्टर हैं। हाल ही में भारत सरकार की ओर से गांधी जयंती पर किस देश को इकतालीस, हम बात करें इकतालीस एम्बुलेंस और छह स्कूल बसें उपहार में दी गई हैं? क्या है सही आंसर इसका? सो सही आंसर है इसका नेपाल। ओके, नेपाल की कैपिटल क्या है? काठमांडू। प्राइम मिनिस्टर हैं केपी शर्मा ओली, प्रेसिडेंट हैं विद्या देवी भंडारी। हाल ही में केरल के पहले मेगा फूड पार्क का उद्घाटन जो हम बात करें राज्य के किस जिले में किया गया? तो आंसर इसका पलक्कड़।
हाल ही में पिरुल से बिजली उत्पादन करने वाला जो पहला देश का देश का पहला राज्य बना है वो कौन सा है? तो आंसर इसका उत्तराखंड। उत्तराखंड की दो कैपिटल्स हैं, देहरादून विंटर, गैरसैंण समर। राज्यपाल हैं बेबी रानी मौर्य, मुख्यमंत्री हैं त्रिवेंद्र सिंह रावत। लोकेशन इसकी देख लें तो ये है मैप में उत्तराखंड। हाल ही में डीआरडीओ ने स्मार्ट तापीडो का सफलतापूर्वक परीक्षण कहाँ किया है? तो सही आंसर क्या है इसका? सही आंसर है उड़ीसा। ठीक है, उड़ीसा में अब और भी देखा था हमने। उड़ीसा की कैपिटल क्या है? भुवनेश्वर, गवर्नर गणेशी लाल, सीएम नवीन पटनायक। 2020 का फिजिक्स नोबेल पुरस्कार दिया गया है रोजा पेनरोज, रेनहार्ड जेंजल और एंड्रिया घेस को। ठीक है, तो डी जो है करेक्ट ऑप्शन होगा। हाल ही में भारत का पहला एवर ऑर्गेनिक मसाला बीज पार्क कहाँ स्थापित किया गया? तो सही आंसर क्या होने वाला है इसका? Correct option will be Gujarat. Gujarat की कैपिटल है गांधीनगर, गवर्नर है आचार्य देवव्रत, चीफ मिनिस्टर हैं विजय रूपाणी। हाल ही में किस राज्य के मुख्यमंत्री ने किसान रथ मोबाइल ऐप को लॉन्च किया है? वेरी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन, आंसर इसका असम। असम की कैपिटल है दिसपुर, चीफ मिनिस्टर हैं सर्बानंद सोनोवाल, गवर्नर हैं जगदीश मुखी। सो गाइज ये जो थी हमारी आज की वीडियो थी। आई होप आपको वीडियो पसंद आए। इसको ज़्यादा से ज़्यादा लाइक करें, शेयर करें, चैनल को सब्सक्राइब करें। जैसा कि मैंने कहा था, हमारा जो 5 मिनट जी के जो चैनल है वहाँ पर शॉर्ट रिविजनल वीडियोज़ आपको मिल जाएंगी, तो जाकर के आप उसको सब्सक्राइब कर लीजिए। काफ़ी सारी इंपॉर्टेंट Current Affairs की 5 मिनट की वीडियो वहाँ पर अवेलेबल है। Thank you.